आज का वीडियो है phonics dictation पे। अगर आपका बच्चा phonics सीख रहा है, उसको साउंड्स आते हैं, ब्लेंड और रीड कर पा रहा है और अब बारी है उसको लिखाने की, यानी वर्ड्स राइटिंग स्टार्ट कराने की, या फिर वर्ड्स आते हैं लिखने और अब उसको आप सेंटेंसेस राइटिंग पे शिफ्ट करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल रहेगा। इस वीडियो में मैं आपको पूरा एक स्टेज वाइज दिखाऊंगी, यानी कि अगर वर्ड्स लिखना स्टार्ट कर रहा है तो कैसे करना है, अगर गलतियां करता है तो करेक्ट कैसे करना है, उसके बाद सेंटेंसेस लिखना स्टार्ट कर रहा है तो कैसे कराना है dictation, एंड फाइनली अगर आ, वो एडवांस phonics सीख रहा है जिसमें कि बहुत ऑल्टरनेटिव स्पेलिंग्स होते हैं, रूल्स होते हैं, तब कैसे dictation देना है। Dictation के लिए यानी कि वर्ड राइटिंग के लिए या सेंटेंस राइटिंग के लिए सबसे इंपॉर्टेंट स्किल क्या होती है? सबसे इंपॉर्टेंट स्किल होती है कि आपके बच्चे को कोई भी वर्ड मैंने बोला तो उसको सुन के उसको साउंड्स में ब्रेक करना आना चाहिए। इसे कहते हैं सेगमेंटेशन। अगर बच्चा वर्ड सुनने के बाद उसको सेगमेंट करके यानी उसको साउंड्स में ब्रेक करके उनकी इंडिविजुअल साउंड्स पहचानने लगेगा तो वो इंडिविजुअल साउंड्स लिखता जाएगा एंड उसके लिए राइटिंग ईजी हो जाएगी। For example word box, box word सुनते ही बच्चे को साउंड्स पहचानना चाहिए, ब ओ क्स, बॉक्स। अब वो लिखेगा ब यानी बी, ओ यानी ओ और क्स यानी एक्स। उसने वर्ड लिख लिया। इस लेवल के dictation के लिए यानी आपका बच्चा अगर वर्ड राइटिंग पर है या स्टार्ट कर रहा है तो उसके लिए मैंने पूरा एक वीडियो बनाया है डिटेल में segmentation पे। आप आई बटन में जाके लिंक पे क्लिक करके देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक पे देख सकते हैं। पर उससे पहले ये वीडियो पूरा देखिएगा क्योंकि इसमें अभी बहुत से टिप्स बाकी हैं। अब हम बात करते हैं थोड़े से ग्रोन अप kids की, यानी पाँच साल से ऊपर के बच्चों की या ऐसे बच्चों की जिनको वर्ड्स लिखना तो आ गया है, अब उनको मूव करना है सेंटेंस राइटिंग पे। फॉर एग्जाम्पल मैंने सेंटेंस बोला बच्चे को, the cat is in the big box. Tip number one यहाँ पे ये है कि आप कभी भी इतना लंबा सेंटेंस बस एक बार बोल के मत छोड़ दीजिए। इनिशियली आपको बच्चे को ये सेंटेंस दो या तीन पार्ट्स में बोलना पड़ सकता है जब तक बच्चे की फ्लुएंसी नहीं आती है या बच्चा थोड़ा और बड़ा नहीं हो जाता है। तो आपने बोला the cat is in the big box, एक बार पूरा सेंटेंस बोला, उसके बाद आप सिर्फ the cat is ये तीन वर्ड्स बोलिए, तीन तीन वर्ड्स करके बोलिए, ओके, और बच्चे से रिपीट कराइए। तो आपने बोला the cat is, सीधा बच्चा लिखना शुरू कर दे उससे पहले आप बच्चे को बोलिए रिपीट द सेंटेंस या रिपीट दीज थ्री वर्ड्स। बच्चा बोलेगा the cat is, फिर से रिपीट कराइए अगर आप चाहें तो, अगर आपको लगता है कि बच्चा एक बार में याद नहीं रखेगा फिर से रिपीट कराइए the cat is, कहिए अब लिखो।
टिप नंबर टू, अगर आपका बच्चा वर्ड्स लिख लेता है और सेंटेंस लिख रहा है तो सेंटेंस के पहले आपको उसको ट्रिकी वर्ड्स पढ़ाने हैं, क्योंकि कोई भी सेंटेंस इंग्लिश फोनिक्स का ट्रिकी वर्ड्स के बिना ऑलमोस्ट इनकम्प्लीट है, राइट? एंड आपने पढ़ाए भी होंगे, मतलब अगर आप jolly phonics करिकुलम फॉलो कर रहे हैं तो उसमें बच्चे को साउंड्स के साथ ट्रिकी वर्ड्स भी थोड़े थोड़े इंट्रोड्यूस कर दिए जाते हैं। तो आप बच्चे को हिंट देते रहिए इनिशियली कि ये ट्रिकी वर्ड है और इस वर्ड को आप फोनिक्स के थ्रू लिख सकते हो। अब जैसे सेंटेंस के पहले तीन वर्ड्स हैं, द कैट इज, तो बच्चा जब लिखना स्टार्ट करे तो उससे कहिए the, do you remember it's a tricky word, okay, so T H E the. Cat, जब बच्चा द लिख ले फिर अब कैट पे शिफ्ट कर रहा है तो cat, you can write it with phonics, so क एट इज, ये तीन वर्ड्स लिख लिए। अब आगे इन अ बिग बॉक्स, फिर से रिपीट कराइए, क्या लिखना है अब आपको, in a big box. Now start writing. In, बच्चा खुद ही से ब्रेक करके लिखेगा, इ न अ ब इ ग बिग ब ऑक्स बॉक्स, ओके। और जैसे मैंने अभी एक एक साउंड ब्रेक करके बोला ना, आपको अगर लगता है कि बच्चे को ज़रूरत है इस तरीके से इंडिविजुअल साउंड्स ब्रेक करके बताने की, तो वो भी करिए आप, ठीक है। See, as a teacher and as a parent ये आपको जज करना है कि बच्चा क्या चीज़ कर पाएगा, क्या चीज़ नहीं कर पाएगा। हो सकता है कई बच्चे, आपने सिर्फ बोला द कैट इज़, वो फटाफट बिना आपके हेल्प के लिख लें, तो आप समझ जाइए कि ठीक है, बच्चे को ब्रेक करके बताने की ज़रूरत नहीं है। बट कोई बच्चे हो सकता है उनको ब्रेक करना पड़े तो करिए, शुरुआत में आप थोड़े दिन करिए, धीरे धीरे खुद ही उनकी फ्लुएंसी डेवलप हो जाएगी। टिप नंबर थ्री, आप अपने बच्चे को पंचुएशंस, जो बेसिक पंचुएशंस होते हैं वो शुरू से ही बताते चलिए। अब जैसे ही बच्चे ने द कैट लिखना शुरू किया, द लिखना शुरू किया और उसने स्मॉल में बनाया, तो आप बताइए कि देखो सेंटेंस शुरू हो रहा है, आपको टी कैपिटल से करना है, the cat is in a big box. और फुल स्टॉप का भी याद दिलाइए। शुरू में आपको बहुत बार याद दिलाना पड़ेगा, बच्चे भूल जाएंगे, बट आपको कंसिस्टेंटली ये काम करना है। तो पंचुएशंस जैसे कैपिटल से स्टार्ट करना, एंड में फुल स्टॉप लगाना, या अगर क्वेश्चन है तो क्वेश्चन मार्क लगाना, ये आपको शुरू से ही बताना है। Let's see one more example. This time the sentence is do you like mushrooms. Okay, चार वर्ड्स का छोटा सा सेंटेंस है, तो बच्चे को पहले रिपीट कराइए, बोलो do you like mushrooms. Now start writing and start the sentence in capital. So do, do is a tricky word. अगर बच्चा अटक गया है तो उसको सीधा स्पेलिंग मत बताइए, उसको याद दिलाइए कि ये ट्रिकी वर्ड है, तो उसको हो सकता है याद आ जाए। तब भी नहीं याद आ रहा है तो आप उसको स्पेलिंग बता सकते हैं, D O, do, U, U is also a tricky word. Like, अगर बच्चे ने हॉप ओवर ई वाला कॉन्सेप्ट पढ़ा है तो आप उसको बोलिए लाइक, क्योंकि आई के दो तरीके होते हैं, आई साउंड लिखने के दो तरीके होते हैं, आई ई एक साथ और एक आई और हॉप ओवर ई यानी स्प्लिट डायाग्राफ। तो उसको हिंट दे दीजिए लाइक, इसमें हॉप ओवर ई आएगा। ओके, मशरूम्स। अब बच्चा अगर अटक गया है तो सीधा साउंड ब्रेक मत करिए, उससे कहिए कि लिखो, आप अपने आप ट्राई करो। चलो पहले हम लोग, अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो पहले हम लोग फिंगर्स पे साउंड काउंट करते हैं। मशरूम्स, म, अ, श, मश, rooms, R, U, M, S. So how many sounds are there? There are 7 sounds. Now start writing. इस तरीके से आप बच्चे को हिंट दीजिए, डायरेक्टली स्पेलिंग्स मत बताइए या फिर, अ, डायरेक्टली साउंड्स मत बताइए। अब हम वो लेवल देखते हैं जब बच्चा सेंटेंसेस लिख लेता है, मतलब jolly phonics group 1 to group 7 के साउंड्स यूज करके वो वर्ड्स एंड सेंटेंसेस लिख लेता है। अब हमने उसको ऑल्टरनेटिव साउंड्स पढ़ाई। ऑल्टरनेटिव, ऑल्टरनेटिव साउंड्स जैसे for example O sound. O sound jolly phonics group 4 में है और उसको लिखते हैं ओ और ए के साथ, बट ओ और डब्ल्यू भी ओ साउंड बनाता है कई वर्ड्स में, ठीक है। So now another example, sentence है do not throw rubbish on the road. Okay, process वही रहेगा, बच्चे से पहले उसको बुलवाइए, उससे सेंटेंस रिपीट कराइए। Do not throw rubbish on the road. अब do, start writing, do, it's a tricky word. Not लिखेगा बच्चा न और ट। थ्रो, बहुत पॉसिबिलिटी है कि बच्चा, अ, टी एच आर ओ ए लिख दे थ्रो की spelling, because O sound is O A जो उसने jolly phonics group 4 में पढ़ा है। तो आप उसको एक फॉरन मत बताइए नहीं नहीं इसमें ओ डब्ल्यू आएगा, उसको सिंपली इतना बता, याद दिलाइए कि there is one more way to write O sound, do you remember. तो बच्चा हो सकता है याद आ जाए और कहे ओ डब्ल्यू, तो कहो कि हाँ बेटा यहाँ पे ओ डब्ल्यू वाला ओ आएगा। Do not throw rubbish, rubbish he can write with phonics, on the road. अब रोड वो फिर से लिखेगा तो र ओ ड, क्योंकि ओ ए वाला उसको साउंड इतने अच्छे से बैठ गया होगा कि जब भी ओ साउंड आता है तो बच्चा मोस्ट प्रोबेबली ओ ए ही लिखेगा। इन केस वो आपसे क्वेरी करे इसमें कौन सा ओ आएगा, ओ ए वाला, ओ डब्ल्यू वाला, या कई बार ओ ई भी मिला के ओ साउंड बनाते हैं, तो आप उसको क्लियर कर दीजिए कि ओ ए वाला आएगा।
अगर मैं इस वीडियो को समराइज़ करूं तो मैं आपको दो चीज़ें कहूँगी बस। जब भी आप बच्चे को डिक्टेशन दें तो डायरेक्टली स्पेलिंग्स ना बताएं, बच्चे को वर्ड स्ट्रेच करके बताएं, उसको फिंगर में साउंड्स काउंट करने को बोलें। एंड दूसरी चीज़, अगर बड़ा बच्चा है उसको ऑल्टरनेटिव स्पेलिंग्स आते हैं, उसने पढ़े हैं, तो उसको आ, आप कहिए कि ये वाला ऑल्टरनेटिव स्पेलिंग आएगा और उसको थोड़ा सा उसको याद कराइए। Because phonics का एक यही है कि phonics is very helpful in reading, no doubt about it, it can make your child an early reader. But जब राइटिंग की बात आती है ना, तो बहुत से रूल्स हैं, बहुत से ऑल्टरनेटिव स्पेलिंग्स हैं जो कि कन्फ्यूजन का पॉइंट हो सकता है। तो यूजिंग phonics बच्चा 60 टू 70% तो स्पेलिंग्स बना के लिख लेगा बिना याद किए, बट स्टिल 30 टू 40% चीज़ें उसको थोड़ा मेमोराइज करनी पड़ेंगी, जैसे यही ऑल्टरनेटिव स्पेलिंग कौन से वर्ड में कौन सी आ रही है। ओके, सो आप बच्चे को हिंट दीजिए और एक पॉइंट ऐसा आएगा जब एक ही वर्ड बच्चा बार बार लिखता है तो ऑटोमेटिकली उसको मेमोरी में फिट हो जाता है।
अगर आप एक होम स्कूलिंग पेरेंट हैं, Pre school teacher हैं या अपने खुद के ट्यूशन्स खोलना चाहते हैं phonics पढ़ाने के लिए, तो एक ऑनलाइन वर्कशॉप शुरू हो रही है 6 दिसंबर 2022 से। रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट है 4 दिसंबर 2022। ये एक सर्टिफाइड प्रोग्राम है। अगर आपको और डिटेल्स चाहिए तो mummy tuber India at the rate Gmail dot com पर ईमेल ड्रॉप करिए। Thank you.
I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। मैं नेक्स्ट वन आवर तक, मतलब वीडियो पब्लिश होने के टाइम के बाद से one to one and half hours online ही रहती हूँ। तो अगर आपको कोई भी क्वेरी है phonics से रिलेटेड, प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में डालिएगा, मैं डेफिनेटली रिप्लाई करूँगी। देखते रहिए MummyTuber। नमस्ते।